अभी ये नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है सपोज आपको प्रोबेबिलिटी फाइंड आउट करनी है पार्टिकल को ढूँढने की, कहाँ पर ढूँढने की, इस हाफ बॉक्स में, that is from x is equals to zero to x is equals to L by two के बीच में। तो इसके लिए प्रोबेबिलिटी का फॉर्मूला आपका क्या हो जाएगा, probability p is equals to zero to L by two psi square d x. इससे पिछले वाले लेक्चर में मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया था कि मोड ऑफ साई स्क्वायर जो होता है वो इक्वल टू आपका साई स्क्वायर के होता है, because Sai is real. अब साई की क्या वैल्यू होती है, साई की वैल्यू होती है for particle in one dimensional box के लिए under root two by L sine n pi x by L. अब ग्राउंड स्टेट के लिए एन की वैल्यू वन हो जाएगी तो sine pi x divided by L, ये आपका फॉर्मूला हो जाएगा। अगेन यहीं से आपका psi square is equals to क्या हो जाएगा, साई स्क्वायर मतलब इस पूरे का स्क्वायर कर देंगे तो ये इक्वल टू हो जाएगा two by L sine square pi x divided by L. अब ये साइन स्क्वायर हमको नहीं अच्छा लग रहा, हम इसको कोस टू थीटा की फॉर्म में लिख लेंगे तो ये इक्वल टू हो जाएगा two by L into one minus cos two pi x divided by L और इस पूरे के डिवाइड में टू। अब ये टू से टू आपका कट हो जाएगा, टू से टू कटने के बाद में फिर हमारे पास साई स्क्वायर की वैल्यू आ जाएगी again one by L into one minus cos two pi x by L. ठीक है, अब इस साई स्क्वायर की वैल्यू को, इस साई स्क्वायर की वैल्यू को हम कहाँ पुट कर देंगे, अपना प्रोबेबिलिटी के फॉर्मूले में। ठीक है, इसको ले जा करके हम यहाँ पुट कर देंगे और फिर इसको इंटीग्रेट कर देंगे तो हमें प्रोबेबिलिटी मिल जाएगी। तो आइए इसको कर लेते हैं कुछ इसी तरीके से। So P is equals to integration zero to L by two, ये हमारा क्या आ गया था, one by L, one by L चूंकि एल कांस्टेंट है आपका तो वन बाई एल इंटीग्रेशन के बाहर लिख लेंगे एंड then अंदर रह जाएगा one minus cos two pi x by L. ठीक है, तो नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे, सॉरी नेक्स्ट वाली स्लाइड पे हम जाते हैं और इसको लिख देते हैं one by L one minus cos two pi x divided by L and the integration is with respect to x. तो ये आपका हो जाएगा is equals to one by L, इसको हम इंटीग्रेट करेंगे, dx का इंटीग्रेशन हो गया आपका x, कोस का हो गया साइन, और चूंकि x के कोफिशिएंट में लिखा हुआ है टू पाई बाई एल, तो इससे हम डिवाइड करेंगे तो ये सामने आ जाएगा L by two pi sine two pi x divided by L.
ये आपका इंटीग्रेशन हो जाएगा और सॉल्व करेंगे इसे ज़ीरो से लेके एल बाई टू की रेंज में, क्योंकि यही हमको प्रोबेबिलिटी कैलकुलेट करनी है पार्टिकल को ढूँढने की। तो ये हो गया आपका equal to one by L, upper limit इसमें रख देंगे, upper limit is L by two minus L by two pi sine, ये क्या है आपका two pi by L, x की क्या वैल्यू पुट कर देंगे, एक्स की वैल्यू अपर लिमिट क्या है L by two, L by two, ठीक है। फिर उसके बाद में माइनस लोअर लिमिट, अब लोअर लिमिट है ज़ीरो, एक्स की जगह आपने ज़ीरो पुट करी, माइनस और ये वाला माइनस क्या हो गया प्लस, अगेन जैसे एक्स की जगह ज़ीरो पुट करोगे साइन ज़ीरो हो जाएगा और साइन ज़ीरो इज ज़ीरो, ठीक है। तो ये आपका इस तरीके से आ गया। अब यहाँ पे आप देखेंगे कि L से L कट गया, टू से टू कट गया और साइन पाई की वैल्यू क्या होती है ज़ीरो, तो ये वाला पार्ट भी आपका ज़ीरो हो गया। तो आपके पास आ गया equal to one by L into L by two, क्योंकि ये वाला पार्ट आपका ज़ीरो हो गया, माइनस ज़ीरो, ठीक है, ये वाला पार्ट ऑलरेडी ज़ीरो था। तो यहाँ पे आपका L से L कट गया, तो आपके पास क्या बचा खाली one by two, one by two. तो यही आपकी क्या आ गई प्रोबेबिलिटी की वैल्यू आ गई, यानी P is equals to point five. और अगर इसी को परसेंटेज में लिखेंगे तो क्या लिख देंगे P is equals to, इसे हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दो, हंड्रेड से मल्टीप्लाई करने के बाद आपके पास आ जाएगा फिफ्टी परसेंट, यानी प्रोबेबिलिटी इज फिफ्टी परसेंट, यानी कि पार्टिकल को इस हाफ बॉक्स में पाए जाने की जो प्रोबेबिलिटी है वो आपकी फिफ्टी परसेंट होगी। तो ये हमने ग्राउंड स्टेट के लिए कैलकुलेशन की थी। इसी तरीके से आप क्या कर सकते हैं, फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट के लिए भी कैलकुलेशन कर सकते हैं। लेकिन फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट के लिए आपको क्या करना रहेगा, फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट के लिए आपको n is equals to two put करना होता है और ग्राउंड स्टेट के लिए आपको n is equals to one put करना होता है। और कहाँ पुट करना होता है, इस वेव फंक्शन में, ठीक है, क्योंकि इसका जो जनरल फॉर्म होता है वेव फंक्शन का वो होता है आपका, यहाँ लिख देते हैं हम लोग, जनरल जो फॉर्म होता है वो होता है psi is equals to under root two by L sine n pi x divided by L, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया कि किस तरीके से करना है, क्या करना है ये पूरा क्वेश्चन। इसमें अगर आपका कोई डाउट बचता है तो आप कमेंट कर सकते हैं या अपनी क्वेरीज मुझे सेंड कर सकते हैं। I will try to help you.